हाय फेमिनिन, कैसे हो? मुझे आशा है कि आप अच्छे होंगे। तो आज हम थोड़ी बात कर लेते हैं। तो बात ये है कि अभी की एनर्जी जो है वो डिवाइन फेमिनिन जो है हमारी, वो कुछ दिनों से मतलब फुल मून के दो तीन दिन चार दिन पहले से ही ब्लैंक फील कर रही थी। उन्हें अपने पार्टनर के नेम बहुत ज़्यादा दिख रहे हैं, इनिशियल्स दिख रहे हैं, आ, और उनके आ, मतलब जैसे अगर वो गाड़ी है उनकी तो उनके जैसे गाड़ी, उनके जैसे गाड़ी का कलर, उनके जैसे कपड़े और गाड़ी का नंबर, ये सब सारा ज़्यादा शो हो रहा है। प्लस साथ ही साथ उनको ना कहीं कहीं किन्हीं किन्हीं के साथ ये रेजोनेट कर सकता है, सबके लिए नहीं। डिवाइन फेमिनिन को कुछ ऐसे जिनके सोलमेट हैं उनके भी नेम बहुत ज़्यादा दिख रहे हैं। कार्मिक्स का नेम भी बहुत ज़्यादा दिख रहा है। कार्मिक्स का नेम भी बहुत आपको ज़्यादा दिख रहा होगा। तो कार्मिक्स का नेम इसलिए दिख रहा है ना कि वो आपकी लाइफ से धीरे धीरे अब जाने के कगार पे है, वो निकलने वाली हैं। जो भी फुल अवकन है हमारी फेमिनिन, तो वो अभी बैलेंस चल रही हैं, लेकिन बीच में वो थोड़ी इमोशनल हो गई थी दो चार दिन तीन दिन पहले, काफ़ी इमोशनल होके मतलब नाइट में लगभग ऐसा हो ही जा रहा है कि आप लोग रो रहे हो। तो ये नहीं करना है, खुद को बैलेंस करना है। ब्लैक मैजिक का प्रयोग किया गया है क्योंकि ये फुल मून के टाइम में ब्लैक मैजिक का प्रयोग हुआ है। आपके जो कार्मिक हैं उन्होंने किया है, क्योंकि उस उस समय से ना हमारी डिवाइन फेमिनिन बिल्कुल शून्य में चली गई है। कभी-कभी ऐसा भी फील होता होगा कि आ, कुछ सोच समझने की शक्ति नहीं है आपके अंदर, बिल्कुल शांत, ना भूख लगना ना प्यास लगना, और अचानक से फिर mood up down up down होना, गुस्सा आना, चिड़चिड़ापन, बॉडी पेन, अभी बैक पेन, बैकबोन में भी पेन हो रहा होगा जी बहुत लोगों को, और बैकबोन टेलबोन में, लेग्स में, आइज़ ब्लरी आइज़ भी। तो ऐसी कंडीशन भी बहुत सारी फेमिनिन्स के साथ हो सकती है। बहुत सारे फेमिनिन्स के ऊपर जिनको जिनके ऊपर ब्लैक मैजिक किया गया है, तो उन वो जब भी खाने के लिए बैठते होंगी ना, तो खाने में बाल उनका निकल जाना, या फिर चाय अगर पी रहे हो मच्छर या मक्खी का पड़ जाना, कुछ भी इस तरह का अगर हो रहा है तो समझो कि ब्लैक मैजिक किया गया है। और हाँ, इसलिए किया गया कि आप कुछ बोल ना सको, डिवाइन मैस्कुलिन कुछ बोल ना सके, थ्रोट चक्रा पे भी इसका आ, मतलब आपके थ्रोट चक्रा को ब्लॉक करने की कोशिश की है, हार्ट चक्रा को ब्लॉक किया गया है। तो आपके आपके हार्ट चक्रा को ब्लैक ब्लॉक किया गया है तो आप ग्रीन कपड़े पहन सकते हो ज़्यादा से ज़्यादा, ग्रीनरी में आप जा सकते हो। आप आ, मतलब पूरी तरह से आपको ट्वेल्व ट्वेल्व पोर्टल के बाद ना फुल ब्लॉक किया गया है, क्योंकि कहीं ना कहीं ना कार्मिक को फील हो रहा था कि डिवाइन मैस्कुलिन आपकी तरफ बढ़ रहा है, आपके लिए इमोशनल हो रहा है। और कुछ लोगों के के लिए ये है ना कि आपके जो डिवाइन मैस्कुलिन है उन्होंने जस्ट फुल मून के दिन ही या उसके एक दिन पहले ही या उसके बाद आपको ज़बरदस्त ट्रिगर दी होगी, या तो आपके झगड़े हुए या फिर आपने देखा कि डिवाइन मैस्कुलिन के साथ आपकी जो कार्मिक है उसको आपने देखा, और ये सब कुछ जान मतलब जानते हुए ही किया गया है आपके डिवाइन मैस्कुलिन में अपने आप को ट्रिगर देने के लिए किया। तो इसको बहुत आ, मतलब आप ज़्यादा इसको बड़ा ना बनाएं, क्योंकि बहुत सारी इस फेमिनिन अभी इस कंडीशन में आ गई हैं कि अब तुम जाओ बाहर में, मुझे इससे कोई मतलब नहीं, कहाँ जा रहे हो क्या कर रहे हो कोई मतलब नहीं। तो ऐसी स्थिति भी डिवाइन फेमिनिन की है, क्योंकि वो जो फुल फुल मतलब अवेकन है, खुद को बैलेंस्ड रख रख रही हैं डिवाइन फेमिनिन, वो उन पे इन चीज़ों का असर नहीं है। मतलब आ, कहीं ना कहीं वो अपने आप से सेल्फ लव में आ चुकी हैं अच्छी तरह से, तो ये स्थिति है। लेकिन कुछ कुछ फेमिनिन जो है वो डिस्टर्ब है, वो पूरी तरह से मतलब कभी कभी अनबैलेंस हो जा रही, तो वजह इनकी डिवाइन मैस्कुलिन भी अनबैलेंस्ड है, वो उनकी एनर्जी ले रही हैं और इस तरह से हो जा रही हैं। तो खुद को बैलेंस करो। बहुत सारी जो हमारी फेमिनिन्स हैं, आप डीएम कब आएगा, डीएम कब आएगा, जो भी आप लोग करते हो तो वो मत करो। हाँ, अगर डीएम को बुलाना है आप रेड तारा मंत्र चैंट कर सकते हो। जस्ट दो दो दिन पहले मैंने एक हमारी जो आ, पड़ोसी हैं भी इस जर्नी में है, उन्होंने मुझसे अपनी प्रॉब्लम शेयर की, मैंने उन्हें बोला रेड तारा मंत्र बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव है तो आप इसको करो। उन्होंने किया सिर्फ दो दिन, दो दिन में उनके पार्टनर का कॉल भी आया, वीडियो कॉल भी आया। तो फेमिनिन्स प्लीज़ इस पे आप काम करो, अपने ऊपर काम करो, मेडिटेशन करो। मेडिटेशन नहीं हो रहा है तो कोई मंत्र चैंट करो, ओम नमः शिवाय या कुछ भी, आप जिस भी मतलब जिस भी मतलब ईश्वर को मानते हो, अपना कुछ भी ऐसा जो भी को होता होगा ना उसको आप चैंट करो, उससे ना आपको मानसिक मतलब मानसिक शांति मिलेगी। फ़िलहाल ये है कि आपको अभी आ, पानी पीने की ज़रूरत है, ज़्यादा से ज़्यादा रेस्ट की ज़रूरत है। आप रेस्ट करो, क्योंकि रेस्ट नहीं करोगे तो अनबैलेंस्ड हो जाओगे। तो बैलेंस रखना ख़ुद को बहुत ज़रूरी है, क्योंकि कार्मिक और आपके पार्टनर भी कहीं ना कहीं आपको ट्रिगर देने के लिए तैयार हैं। तो उनसे बचने के लिए रेस्ट की ज़रूरत है। ज़्यादा पानी पियो, बहुत ज़्यादा नहीं लेकिन पियो। आप अच्छे से बहुत सारी फेमिनिन खा भी नहीं रहे होगे, उन्हें भूख नहीं लग रही होगी, बहुत सारी फेमिनिन थोड़े ज़्यादा खा रही होगी, तो इसको भी बैलेंस करो और मौन की भाषा सीखो, अपने आप में रहो। आप जो सीखना चाहती हो कुछ स्पेशल वो करो, खुद पे काम करो और अपनी जिज्ञासा जो है आपके अंदर, जो भी आप स्पेशल जानते हो उसको ना निखारो। तो अपने ऊपर काम करोगे ना, और डिवाइन फेमिनिन जो है, डिवाइन मैस्कुलिन कब आ, कितने बजे ऑन हुए, कितने किस टाइम ऑफ हुए, ये जो देखती रहती हो, स्टॉकिंग <laughs> मत करो, क्योंकि वो स्टॉकिंग अगर करोगे ना तो आपके डिवाइन मैस्कुलिन जस्ट मिरर कर रहे हैं आपको। तो आप अगर करोगे तो वो भी ऐसा ही करेंगे। हाँ, पॉजिटिव पॉजिटिव सोच रखो, क्योंकि पॉजिटिव सोचोगे तो आपके मैस्कुलिन भी आपके लिए पॉजिटिव सोचेंगे, क्योंकि वो फुल्ली मिरर कर रहे हैं। तो फ़िलहाल जो है ना, मेरी यही इतनी ही एडवाइस है। अगर आपको अच्छी लगे तो मानो और लाइक भी करो। Okay, thank you.